नमस्कार सुआगत है अब सभी का कोरोना वाइरस महामारी का प्रकोग जिस तरह से बढ़ता जा रहा है कई राजियों ने लोगडाउन लगानी का सिलसिला शुरू कर दिया है इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश में भी lockdown लगानी का आदेश इलहाबाद हाईकोर्ट ने दे दिया है कोर्ट ने UP के मुखे सचीव को खुद निगरानी करने के लिए निर्देश दिये हैं कोट की तरब से दिया गया या आदेश आज रात से लागू होगा इस दोरान शहरों में जरूरी सेवाओं वाली दुकानों को छोड़ कर कोई भी दुकान, होटल, आफिस और सारजनी के स्तल नहीं खुलेंगे मंदिरों में पूजा और आयोजनों पर भी रोक है कोट ने यूपी सरकार को सक्त नर्देश दिये हैं कोट की तरब से जारी आदेश के मताबिक प्रियागराज, लखनव, वारणसी, कानपुर नगर और गोणपुर में आर्थिक संस्तानों मेडिकल और हेल्थ सर्विस, इंडर्स्टियल और वैग्यानिक संस्तानों और जरूरी सेवाओं वाले संस्तानों को छोड़ कर सभी चीजे बंद रहेंगी सभी शॉपिंग मॉल्स और कॉंप्लेक्स 26 अप्रेल तक बंद रहेंगे सभी ग्रोशरी शॉप और अन्य कमर्शियल दुकाने जिन पर तीन से अधिक लोग काम करते हैं वो बंद रहेंगे होटल, रेस्टरॉन और खाने पीने के सामान वाले ठेले भी 26 अप्रेल तक बंद रहेंगे प्रदेश के सभी सिक्षण और अन्य संस्तान भी 26 अप्रेल तक बंद रहेंगे या आदेश टीचर, इंस्टेक्टर और स्टाफ के लिए भी लागू है किसी भी सामाजिक फंक्सन और आयोजन को 26 अप्रेल तक अनुमती नहीं है जो शादियां पहले सित्य हैं उन्हें संबंदित जिले के जिला अधिकारियों से अनुमती लेनी होगी यहां केवल 25 लोगों के आने के अनुमती होगी इस दोरान सभी धार्मिक गत्विधियों पर भी रोक रहेगी 26 अप्रेल तक सबजी, फल, दूद वाले और ब्रेट बेचने वालों को 11 बजे सुब़े के बाद सड़कों पर नहीं रहना है कंटेन्मेंट जोन के बारे में हर रोद शहर के दो बड़े हिंदी और अंग्रेजी अकबारों में जानकारी दी जाएगी यह एक बार ऐसे होंगे जो इन पांच शहरों में जादा पड़े जाते हैं सड़कों पर गैर जरूरी काम के लिए आना जाना बिल्कुल बंद रहेगा मेडिकल हेल्प और एमर्जनसी के मामले में छूट रहेगी इन आदेशों के अलावा कोट ने उत्रप्रदेश सरकार को वैक्सिनेशन में तेजी लाने के भी आदेश दिये हैं तो उत्रप्रदेश के इन पांच शहरों में लॉक डाउन लगा दिया गया है और 26 अप्रेल तक ये रहेगा और कड़ाई से न्यमों का पालन प्रशाशन द्वारा करवाया जाएगा तो अगर आप इन शहरों में रहते हैं तो सावधान ने सतरक रहें और जरूरत ना हो तो घर के बाहर ना निकले आप लोगों का ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर वीडियो पसंद आया हो जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे चैनल चैनल